नमस्कार दोस्तों, आप सब देख रहे हैं NBTV Hindi. मैं पंकज चौहान। MDH मसाले किंग नाम से मशहूर dharampal gulati आज इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे उन्होंने एक छोटी सी दुकान से आज पूरे भारत में अपनी पहचान बनाई। dharampal gulati का जन्म 27 मार्च 1923 को पाकिस्तान के सियालकोट में हुआ था। उनके पिताजी ने mahashay di hatti MDH के नाम से दुकान की शुरुआत करी थी, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस विभाजन के बाद dharampal gulati भारत आ गई और वो कुछ समय अमृतसर के शरणार्थी शिविर में रहे। फिर वो दिल्ली आ गए और उन्होंने वहाँ पर अपने पिता के पैसों से तांगा खरीदा और कुछ समय बाद मसालों की दुकान खोली। दुकान अच्छी चलने लगी। फिर उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में कंपनी की आधिकारिक तौर पर स्थापना की। देश भर में इनकी पंद्रह फैक्ट्रियाँ हैं और ये दुनिया भर में अपने उत्पाद बेचती हैं। MDH कंपनी के मुताबिक वो अपने वेतन में से नब्बे प्रतिशत दान किया करते थे। उनके पिता के नाम पर एक ट्रस्ट भी है जिसके द्वारा विद्यालय और अस्पताल चलाए जाते हैं। अपने मसाले का प्रचार भी वो खुद ही किया करते थे। पिछले वर्ष भारत के तीसरे सबसे बड़े सम्मान पद्म भूषण से उन्हें सम्मानित किया गया था। व्यापार और उद्योग में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए पूरा भारत इन्हें हमेशा याद रखेगा। लोगों ने अलग-अलग तरीके से सोशल मीडिया पर इन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ऐसी ही नई-नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए NBTV Hindi के साथ।